हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है vivek और आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे कौन-कौन से Documents आपको लगेंगे जब आप wbjee counselling में बैठेंगे। उसके पहले मैं बता दूं, अगर आप ये सोच रहे हैं counseling तो आने में समय है, पर मैं आपको कह दूं ऐसे कुछ-कुछ ऐसे पेपर्स हैं जो आपको अभी से संभाल के रखने चाहिए। अगर लास्ट टाइम मैंने देखा था काफ़ी बच्चों को ये पेपर संभालने की ना वजह से उनका काफ़ी counseling में प्रॉब्लम हुआ था, काफ़ी लोगों को कॉलेजेस अपने हिसाब से नहीं मिल पाई। दूसरी मैं आपको बताता हूँ, अगर आप Education Loan के बारे में कल सोच रहे हैं तो आपको कौन-कौन से Documents अभी से रखने चाहिए, उसके रिलेटेड एक डेडिकेटेड वीडियो आएगी। पर अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर फीस भी Education Loan से पे करना चाहते हैं तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रखना चाहिए ये भी बात करेंगे। बात करूंगा थर्ड में आप लोगों के साथ कुछ Management Quota के बारे में कि Management Quota अगर आपको लेनी है या फिर आप सोच रहे हैं तो आप किन किन कॉलेजेस के बारे में अभी से आपको सोचना चाहिए और साथ में आपको ऐसे कौन-कौन से Documents रखने पड़ेंगे। और एट the end में कल लाइव आने वाला हूँ, आपके wbjee के प्रश्न को लूँगा, तो ये मैं 12 बजे कल आऊँगा, तो इसके बारे में मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा एंड में। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले बता दूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम लोग internship, college updates, counselling updates, podcast और काफ़ी कुछ लाते रहते हैं हमारे चैनल पे, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं आप। साथ में बता दूं, यहाँ पर आप लोग जो है Documents में सबसे पहले आपको आपका कंफर्मेशन पेज रखना है, जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरने के समय रखा था। उस कंफर्मेशन पेज को अगर आप हरा देते हैं तो आपको इशू आएगा। उस पीडीएफ को आप जो है एक ड्राइव के फोल्डर में wbjee नाम सर करके उस फोल्डर पे अपलोड करके रखा कीजिए, जिससे जो है आप इसे कभी ना हरा पाएँ। अपने पर्सनल ड्राइव फोल्डर में इसे रखें। दूसरी बता दूं आपको आपका ट्वेल्थ का रिपोर्ट अभी मिलने वाला होगा, तो आप उस रिपोर्ट को भी स्कैन करेंगे या पीडीएफ जैसे भी आपको मिले आप उसे डाउनलोड करके आपके प्रिंसिपल से साइन करवा सकते हैं या फिर आप सिंपली उसे अभी रख सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बता दूं, आपको जो है 10वीं का मार्कशीट भी रखना है और 10वीं क्लास की आपको एडमिट कार्ड मिलेगी, क्लास 10 की एडमिट कार्ड, उसको as a date, date of birth certificate आप रख सकते हैं या फिर आप डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट भी रख सकते हैं, पर रिकमेंडेड होता है क्लास 10 का एडमिट कार्ड आप इसे रखें, इसका बहुत ज़रूरत आपको बाद में पड़ेगा। इसके बाद आप लोग जब सीट अलॉट करते हैं counseling में तो आपको उस सीट अलॉटमेंट का एक लेटर मिलता है, उसको आप रखेंगे। अभी वो नहीं आई है तो उसकी चिंता आपको नहीं करनी है, तब आप उसे आसानी से कर पाएंगे। बात कर लूँ इसके बाद आपको आपका रिसिप्ट रखना है कि आपने जो है counseling में पैसे भरे हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल लास्ट टाइम 500 रुपये भरने पड़े थे, इस साल आपको उस लास्ट टाइम शायद फ्री में हुआ था wbjee वाला, पर अगर आप जेईई मेन से जा रहे थे तो 500 रुपये लग रहे थे।
आपको यहाँ पर एक और चीज़ की ध्यान रखनी है कि अभी से आपको चालीस हज़ार रुपये जुगाड़ना शुरू कर देना है। अगर आप WBJEE के द्वारा ही किसी कॉलेज में Admission लेना चाहते हैं तब आपको फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ अपने पिताजी और माताजी को ये बोल रखना है कि आप अभी से इसे जुगाड़ना शुरू कर दें, उनको उपाय देखना शुरू करें। देखिए, हर घर की परिस्थितियां सेम नहीं होती, मैं समझता हूँ। इस कारण से मैं कह रहा हूँ कि अगर आपके पास है तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर किसी के पास नहीं है पर वो WBJEE के द्वारा ही किसी कॉलेज में जाना चाहता है तो वो चालीस हज़ार रुपये जुगाड़ना शुरू कर दे अगर उसे Counselling में चाहिए। पर अगर उसे Counselling नहीं, उसे अगर Direct Admission किसी कॉलेज में करवानी हो तो मैं उसे एक और तरीका बताऊंगा इस वीडियो में जिससे कि वो फ्री में भी करवा सकता है। इसके बाद आप लोगों को अगर आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट है, जैसे कि आप जो है ओबीसी कैटेगरी से हैं, एससी कैटेगरी से हैं, अगर आप वेस्ट बंगाल के कैंडिडेट हैं तभी आपकी कैटेगरी मैच होगी, तो इस दौरान पे आप आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट भी लग, आ, जुगाड़ना शुरू कर दें। अगर आपके पास ऑलरेडी है तो अच्छी बात है, पर वो दो, दो हज़ार दस से आगे की साइंड होनी चाहिए। इसके बाद जो है आपका वो कैटेगरी सर्टिफिकेट वैलिड होगा। इसके बाद जो है आपको domicile certificate आपकी बनवा लेनी है। Domicile certificate आप इसे बनवाने के लिए आपको प्रोफॉर्मा डाउनलोड करने की ज़रूरत है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा और जितने Documents मैं कह रहा हूं वो भी लिखी रहेगी वहां पर। इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करेंगे, उसे अपने स्कूल से साइन करवाएंगे या फिर बीडीओ वाले, उसे पूरी की पूरी प्रोसेस कैसे करनी है उसके रिलेटेड मैंने काफ़ी अच्छी वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, आप उसे जाकर अच्छे से देखें। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर, अगर आप TFW मतलब इनकम सर्टिफिकेट की भी बनाना चाहते हैं तो उसके रिलेटेड भी आप कर सकते हैं। अगर आपने TFW application form भरने के समय येस कर रखा होगा तभी आप Counselling में उसे येस कर पाएंगे, और अगर आप Counselling में उसे येस करते हैं तो इसके मतलब है कि आपको उस सर्टिफिकेट को बनवानी पड़ेगी। आप इसे कैसे बना सकते हैं इसके रिलेटेड मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, आप उस वीडियो को अभी लिंक कर डिस्क्रिप्शन में देखेंगे और वहां से आप जाकर पूरी की पूरी चीज़ें सीख लेंगे। अब मैं आपको यहां पर बता दूं कि इसके बाद आपको आपका फ़ोटो लगेगा, जो पासपोर्ट साइज फ़ोटो, और जो है आपको ये अपना सिग्नेचर का, इस दोनों का जीपीजी लगता है, मतलब एक फ़ोटोग्राफ, और उसको जो है आपको स्कैन करके अपलोड करना पड़ेगा। अब मैं आपको बता दूं फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ मैंने इसलिए कहा था कि लास्ट टाइम जब Counselling हुई थी तो सीट बुकिंग के द्वारा Counselling हो रही थी और जो भी चालीस हज़ार रुपये में सीट बुक करता है उसे ही वो सीट अलॉट हो रही थी, जिस कारण से जो है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ काफ़ी बच्चों ने लगाए थे। और ये फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ जो बच्चों ने Admission नहीं लिया उसे काफ़ी दिन मतलब छः महीने बाद वापस हुई ये पैसे।
तो इस दौरान पे ये इशू रहा था जिसके लिए मैंने प्रोटेस्ट किया था कि ये तरीके का नहीं होना चाहिए, पर काफ़ी कॉलेजेस ने नहीं सुनी मेरी बात, उनको लगा सीट बुकिंग से फ़ायदा होगा। अल्टीमेटली एट द एंड जैसे मैंने उनको बताया था कि अल्टीमेट इससे लॉस होगा और उनको सीट्स में काफ़ी बच्चे कम एडमिशन देखने को मिले और काफ़ी इशू क्रिएट हुआ कि कॉलेज में पैसे चले गए, पैसे नहीं आ रहे, चालीस हज़ार रुपये, काफ़ी बच्चों के साथ ये इशू देखने को मिला था। पर ये कोई बात नहीं, काफ़ी बच्चों ने एडमिशन लिया, उनके लिए अच्छी बात हुई। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप जो है किसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो फोर्टी थाउजेंड तो आपको देना ही पड़ेगा। पर आप अगर Education Loan के द्वारा किसी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको जो है फोर्टी थाउजेंड इधर देनी पड़ेगी। उसके बाद जो रेस्ट अमाउंट होगा, आपने जैसे ही फोर्टी थाउजेंड दिया, आपने कुछ सीट अलॉटमेंट लेटर मिलती है। आप इसके बाद आपके उस कॉलेज में विजिट करेंगे जिस कॉलेज में आपने पैसे लगाए, कॉलेज में आपने सीट बुक कर लिया, मतलब फाइनल बुकिंग होनी चाहिए। उसके बाद आप वहाँ से बोनाफाइड सर्टिफिकेट मांगेंगे उस कॉलेज से कि आप जो है अब इस कॉलेज के हो गए हैं। वो बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको दो दिन के अंदर आपका कॉलेज दे देगा। उसके बाद आप उस कॉलेज का ब्रोशर ब्रोशर लेके अपने बैंक में जाएंगे और बैंक में जाकर आपने जैसे ही अप्लाई किया था उस एप्लीकेशन लेटर को लगाकर आप यहाँ पर अब आपकी Education Loan सैंक्शन करवाएंगे और जितना भी पैसा होगा वो डायरेक्टली बैंक में अब जाना, मतलब आपके कॉलेज में जाना शुरू हो जाएगा, आपको लेटर्स दे देने पड़ेंगे। पर यहाँ पर काफ़ी बच्चे सोच रहे होंगे कि फोर्टी थाउजेंड तो मुझे देनी नहीं है, मैं क्या करूँ। तो गाइज आपको आपके रैंक के हिसाब से डिपेंड करता है। देखिए, अगर आप टॉप कॉलेजेस में जाना चाहते हैं तो वहाँ तो सिंपल मेथड है कि आप Counselling से लेंगे तो आपको जो है आसानी से वो कॉलेज मिलेगी, जैसे कि गवर्नमेंट हो गया और आ गए टॉप प्राइवेट कॉलेजेस। पर अगर कुछ प्राइवेट कॉलेजेस में आप अगर Direct Admission लेते हैं तो उस कॉलेजेस में जो है आप यहाँ पर, जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी ने Management Quota में लिया तो वो एक्स्ट्रा पैसे दिया, फिर बाद में उसकी फ़ीस की पैसे लगेंगे, तो वो जो फीस के पैसे Education Loan से सैंक्शन करवा सकता है, ये एक तरीका हुआ। या फिर वो ऐसी कॉलेजेस में लिया जहाँ पर उसकी एक सीट मिल गई उसे, उसके बाद जो है वो वहाँ पर पैसे जो है Education Loan से लगवाना चाहता है तो वो सारे के सारे Documents जाकर जमा करता है और उसके बाद जो है उसे मिल जाएगी। पर आपको इस चीज़ में ध्यान रखना है कि आपको जो है बोनाफाइड सर्टिफिकेट पहले साइन करवानी पड़ती है, तभी जो है आपको मिलता है। इसके लिए जो है आपको कुछ डिपॉजिट्स उस कॉलेज में पहले करनी पड़ेगी मैंडेटरीली। अब चलिए मैं आपको डायरेक्ट और अच्छी चीज़ें बता दूं जिससे जो है आपको Education Loan पे भी फ़ायदा हो। आपको Education Loan के लिए आपको यहाँ पर आपके पिताजी का जितने Documents है उसको संभाल के रखें। आपकी पिताजी का आईटी रिटर्न फाइल है तो काफ़ी अच्छी बात है, उसे आप दिखा सकते हैं। आपको यहाँ पर कोई भी कोलैटरल जमा करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपका चार लाख में जो है हो जा रहा है, और इससे जो है आपका Education Loan काफ़ी आसानी से और काफ़ी कम समय में सैंक्शन हो जाएगा। आपको कैसे एप्लीकेशन फॉर्म को भरनी है उसके रिलेटेड मैंने डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो ऐड कर रखी है, विद्यालक्ष्मी में जाकर आप पोर्टल को भर दें।
अभी आपको स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड अभी कब तक सैंक्शन होगा इसका कोई गारंटी नहीं है, और अगर होता भी है तो शायद एक साल लग जाए, पर आपको जो है Admission तो करवानी है, तो आप जो है इस तरीके से करा लें। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड आते ही आप इस लोन को कैंसिल करेंगे और स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का लोन आपके ऊपर रखा जाएगा। इस तरीके से जो है आप पूरी की पूरी प्रोसीजर को मेरे ख्याल से समझ गए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको Management Quota के द्वारा Admission चाहिए किसी कॉलेज में तो आपको एक्स्ट्रा फीस देने की ज़रूरत पड़ सकती है। अगर आपको Direct Admission चाहिए, जैसे कि कुछ कॉलेजेस में आपको सीट्स मिलती हैं, अच्छे से सीट्स मिलती हैं, आप अगर पहले से बुकिंग करके उस सीट्स को रख लेते हैं तो उन कॉलेजेस में आपको Admission डायरेक्ट मिल जाएगा, तो आप ऐसा कर सकते हैं। कुन कुन कॉलेजेस आपको, आपको बहुत सारे कॉलेजेस अभी फ़ोन कर रहे होंगे कि सीट्स ख़त्म हो जा रहा है हमारे पास, तो आपको उनकी बातों पर विश्वास नहीं करना। अगर सीट्स ख़त्म ही हो जा रहा है तो फिर आप लोग हमें फ़ोन क्यों कर रहे हो, मतलब ऐसे क्यों करोगे आप, क्योंकि आप क्या चाहते हो कि हम सीट बुकिंग करके और ख़त्म कर दें। तो इस दौरान पे आपको इन चारों चीज़ों पे नहीं पड़ना है, आपको ध्यान रखना है कि आपको करना क्या है। आपको ये ज़िंदगी का सवाल है, आप कंफर्म कर लें, किसी स्पेशलिस्ट से पूछ लें, कॉलेजेस वाले जो ऑलरेडी पढ़ रहे हैं कि कैसा है कॉलेज। सिर्फ वैसे बच्चों से ना पूछे जो अभी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में, वो आपको क्या ही बता सकेंगे, वो तो सिर्फ तारीफ़ करेंगे अपनी जगहों की। तो यहाँ पर जो है कि अपनी गलतियों को सब अपने अच्छा ही कहते हैं। देखिए, मैं सबको नहीं कह रहा हूँ, सबको आपको अपनी अपनी सोच है। तो यहाँ पर जो है आप कंफर्म कर लें, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप उन Admission लें। अगर आपको किसी जगह चाहिए, आप कंफ्यूज्ड हैं, आप कैसे पूरे काम को करेंगे, तो हम लोग ऑलरेडी इसमें एक्सपीरियंस्ड है, तो आप लोगों की मदद कर सकते हैं। सिंपली आपको एक काम करना है, हमारे डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म मिलेगा, आपको उस फॉर्म को आप फिल कर देंगे। उस फिल करने के बाद हम आपको कांटेक्ट करेंगे, आपकी जितनी मदद हो सके आपकी क्वेरीज को सुनेंगे। अगर हम आपकी डायरेक्ट Management Quota में Admission कर सकते हैं, Direct Admission आपको करवाने, आपके पास फीस ज़्यादा नहीं है, आपको एक अच्छी सी कॉलेज चाहिए पर आपको Admission चाहिए भी, तो आप वो कर सकते हैं हम लोग। और साथ में एट दी एंड अगर आपको कोई भी अदर Counselling रिलेटेड हेल्प चाहिए कि हम कैसे फॉर्म को भरें, कैसे क्या करना है हमें, तो हम लोग उसमें भी आपकी मदद कर सकते हैं। तो ये तीनों चीज़ें हम आप लोगों की सर्विस दे पाएंगे आप लोगों को। आपको किस तरीके से चाहिए वो हम लोग आपको कंफर्म कर देंगे ऑन द कॉल, और अगर आपको मदद चाहिए तो हम आपकी करेंगे, फिर आपकी जो भी बातें होंगी हम सुनेंगे। तो कल हम फ्रेंड्स 12 बजे लाइव आएंगे, आपके सवालों का उत्तर देने की कोशिश करेंगे। जितनी सवालों का उत्तर मैं दे सकूं काफ़ी अच्छी बात होगी, और जो है आप लोगों के साथ काफ़ी इंटरेक्ट करके काफ़ी अच्छा लगेगा आफ्टर द एग्जामिनेशन। तो काफ़ी कुछ आपसे जो है जानने और सीखने को ज़रूर मिलता है हमें, और आपकी जो सीख आप हमें बांट सकते हैं, कैसे आप अपने कमेंट्स को नीचे लिख सकते हैं। फ्रेंड्स, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखेंगे, हर चीज़ जो उड़ती रहती है आसमान में वो हमेशा सादा ही हो या फिर खूबसूरत ही हो, इसका कोई महत्व नहीं होता। इस चीज़ का आपका ध्यान रखना है कि हर जो कमेंट्स हमें आती हैं आपके खूबसूरती के साथ आती है, तो कुछ वहाँ पर दाग भी लिखे रहते हैं।
तो हम जो है हमेशा खूबसूरत चीज़ों को ही देखना चाहते हैं, तो आप जो है उन दागों में से देखकर बह ना जाएं। अगर मेरी बातें आपको समझ में आई तो इस बात का जो मतलब है आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। तब तक हम लोग जो है मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मोर इन्फॉर्मेशन मोर अपडेट्स के साथ। हमारे टेलीग्राम ग्रुप में आप ज्वाइन कर सकते हैं, साथ में हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सकते हैं सब्सक्राइब। तब तक हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कहते हैं आपको अलविदा, बाय।